अलिवर्ड इंडस्ट्री को एक और बड़ा जटका लगा है एक बहुत ही चौकाने वाली खबर सामने आई है मश्वूर एक्टर सुशांत सिंग राजपूत ने 34 की उम्र में ही मुंबाई में अपने घर में फांसी लगा कर सुसाइट का लिया है मुंबाई पुलिस मौके पर जाज के लिए पहुची है सुशांत के आत्मिहत्या की वज़र अभी सामने नहीं आई है सुशांत के नौकर ने पुलिस को उनकी आत्मिहत्या की जानकारी दी अभी तक उनके इस फैसले के बारे में कुछ भी पता नहीं चल पाया है कहा जा रहा है कि डिप्रेशन में आकर सुषान्त ने ऐसा बड़ा कदम उठाया है वही कुछ दिन पहले ही अपनी पूर्व मैनेजर की मौत की खबर सुनकर अभिनेता भावुक हो गए थे सुषान्त ने इंस्टाग्राम पर लिखा था ये बेहत दुखत खबर है मैं दिशा के परिवार और दोस्तों के प्रती समवेदना व्यक्त करता हूँ भगवान दिशा की आत्मा को शान्ती प्रदान करे सुषान्त बॉलिवुट के पॉपुलर एक्टर थे उन्होंने अपने करियर की शिरुवात टीवी आक्टर के तौर पर की थी उन्होंने सबसे पहले किस देश में है मेरा दिल नाम के धरवाहिक में काम किया था पर उन्हें पहचान एक तक अपूर के धरवाहिक पवित्र रिष्टा से मिली इसके बाद उन्होंने फिल्मों का सफर शुरू किया था वो फिल्म काय पोचे में लीड एक्टर के तौर पर नजर आये थे और उनकी आक्टिंग की तारीफ भी हुई थी हाला कि उन्होंने सबसे ज़्यादा चर्चा भारतिय टीम के पूर कप्तान एमिस धोनी का किरदार निभा कर बटोरी थी ये सुशान के करियर की पहली फिल्म थी जिसने सौ करोड का कलेक्शन किया था उनकी आखरी फिल्म केदार नात थी जिसमें वो सारा अली खान के साथ दिखे थे सुशान सिंग राजपूत के जाने की खबर पर किसी को विश्वास नहीं हो पा रहा है पूरा बॉलिवोड शौक में है सभी सोशल मीडिया पर अपनी समवेद नायव व्यक्त कर रही है इस साल देश ने और बॉलिवोड इंडस्ट्री ने कई दिगच कलाकारों को खोया है सुशान सिंग राजपूत के जाने से बॉलिवोड को बहुत बड़ा लॉस हुआ है उनकी जगे कोई नहीं ले पाएगा May his soul rest in peace and give power to his family